दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं vivo और iQOO company के सस्ते बजट रेंज में आने वाले दो 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन iQOO company का लेटेस्ट Z series में Z9 Lite 5G और दूसरा vivo T3 Lite 5G। इन दोनों की अनबॉक्सिंग कंपैरिजन करते हैं एक साथ, देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट। वैसे तो ये दोनों कंपनियां भाई भाई हैं, तो काफी कुछ सिमिलरिटी इन दोनों कंपनियों में रहती है दोस्तों। लगभग आजकल सभी कंपनियां यही कर रही है, चाहे वो रियलमी नार्जो हो या रेडमी पोको हो, तो उन्हीं के जैसे यहाँ पर iQOO और vivo company भी कर रही है। अपने एक ही ब्रांड को दो टाइप से अलग-अलग टाइप में, अपने एक ही ब्रांड को दो अलग-अलग कंपनियों के नाम से मार्केट में बेचा जा रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोनों के प्राइस को जान लेते हैं। तो दो वेरिएंट में मिलेंगे आपको ये smartphone, four G B, one twenty eight G B, six G B, one twenty eight G B variant. अब दोस्तों सबसे पहले तो ये जान लीजिए कहां से हमें परचेज करना है। iQOO को amazon sale कर रही है, जहां पर आपको साढ़े दस हजार रुपये में मिलेगा four G B, one twenty eight G B variant और six G B, one twenty eight G B variant साढ़े ग्यारह हजार रुपये में। और vivo सेल कर रही है फ्लिपकार्ट कंपनी और बिल्कुल सेम प्राइस रेंज रहेगी। अगर वहीं पर आप क्रॉस करते हो दोस्तों, अगर vivo को खरीदने चले जाए अमेजन पर वहां महंगा मिलेगा और iQOO को खरीदने जाए फ्लिपकार्ट पर वो वहां महंगा मिलेगा। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स अलग अलग कलर के आते हैं। बड़ा बॉक्स है दोस्तों iQOO का और बहुत ही स्लिम बॉक्स है vivo company का। ऐसा क्यों है वो आपको आगे पता लग जाएगा। तो सबसे पहले बॉक्स एसेसरीज की बात की जाए तो फोन को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन के कवर दोनों स्मार्टफोन के साथ मिल जाते हैं। बिल्कुल सेम टू सेम कवर है, इनको आप अदला बदली भी कर ले, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, दोनों एक दूसरे पे आ जाएंगे। चार्जर अडाप्टर दे रहा है iQOO company का जो है पंद्रह वोल्ट का व्हाइट कलर में दोस्तों, वहीं vivo company नहीं दे रही है, इसी वजह से इसका बॉक्स काफी स्लिम रखा गया था। यूएसबी केबल दोनों के साथ type A to type C मिलती है, व्हाइट कलर की, लेंथ और क्वालिटी बढ़िया मिल जाती है। स्मार्टफोन पर आते हैं दोस्तों, तो दोनों स्मार्टफोन इन हैंड फील काफी कंफर्टेबल फील होते हैं हाथ में, बहुत अच्छे से दोनों को कैरी कर सकते हैं। काफी स्लिम है, लाइट वेट है और साइज दोनों का बिल्कुल सेम टू सेम है। ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आते हैं, एक प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड दोनों पर लगा हुआ है। बैक साइड में प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी का यूज किया गया है, बिल्कुल flat back panel matte finishing के साथ मिलेंगे, जहां हल्का फुल्का लाइट का रिफ्लेक्शन भी देखने को मिल जाता है। iQOO जो है दो वेरिएंट में मिलेगा आपको, एक्वा फ्लो और मोचा ब्राउन कलर और वाइब्रेंट ग्रीन कलर और मैजेस्टिक ब्लैक कलर वेरिएंट में मिलेगा आपको vivo T three Lite five G। दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल को ध्यान से देखिए, बिल्कुल सेम टू सेम है, बस कलर का ही अंतर नजर आ रहा होगा। नीचे ब्रांडिंग की गई है, ऊपर कैमरा मॉड्यूल एक जैसे, फ्रेम बिल्कुल एक जैसे, लेंस बिल्कुल सेम टू सेम, हल्के उठे हुए और मेन प्राइमरी कैमरा दोनों में 50 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का depth sensor with LED flash light. Front में मिलेगा आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। मोबाइल के राइट साइड में power on key plus fingerprint sensor और वॉल्यूम रॉकर्स। ऊपर की साइड स्पीकर पोर्ट दिया गया है, नीचे से निकाल के ऊपर की साइड फिट कर दिया है। आप ये ना सोचिएगा कि डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिल रहा होगा। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे हाइब्रिड वाली, नीचे की side primary mic, charging jack और 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन ऑलरेडी बूटेड हैं।
इनकी जो ब्राइटनेस है उसे भी फुल किया हुआ है, 814 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिलती है। आउटडोर यूज कर सकते हैं, लेकिन कड़ी धूप में दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। एज और बेजल्स ऊपर और कॉर्नर से पतले हैं, नीचे चिन ज्यादा रखी गई है। दोनों स्मार्टफोन में स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन हमें नजर आ जाते हैं। कुछ एक प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी नजर आ रही है, चाहो तो आप इन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं। टच स्मूथ और फास्ट मिलेगा, 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन। इसके अलावा डिस्प्ले साइज बिल्कुल सेम 6.56 इंच की H D plus I P S L C D मिलती है दोनों स्मार्टफोन में, जिसका aspect ratio twenty is to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred twelve pixel, pixel density two sixty nine P P I की मिलती है। One sixty three point six three millimetre दोनों की हाइट है, 75.58 मिलीमीटर की विड्थ, 8.39 मिलीमीटर दोनों की थिकनेस है, 185 ग्राम का वेट है और दोनों के अंदर 5000 एमएच की बैटरी लगी है। एंड्रॉइड 14 मिलता है दोनों स्मार्टफोन पर, फनटच ओएस 14 दिया गया है। प्रोसेसर भी बिल्कुल सेम 2.4 गीगाहर्ट्ज का octa core chipset MediaTek Dimensity 6300 का दिया गया जो बेस्ड है। 6 एनएम के फैब्रिकेशन पर माली जी फिफ्टी सेवन की ग्राफिक हमारे पास है। सिक्स जीबी वेरिएंट वाले तो six GB RAM plus six GB virtual RAM इनमें दी गई है। बाकी आपको RAM type L P D D R four X, one twenty eight GB का स्टोरेज, आप चाहो तो एक्सपेंडेबल मेमोरी को 1 टेराबाइट तक भी बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा आपको दोनों स्मार्टफोन के कैमरा भी नॉर्मली मिलेंगे, चाहे फ्रंट हो रियर हो, और वीडियो अगर आप शूट करते हो तो फुल एच डी एच डी में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन 30 एफ पी एस का ही सपोर्ट मिलेगा दोस्तों, 60 एफ पी एस का सपोर्ट नहीं दिया है। टू के फोर के तो दूर की बात है। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोनों ही स्मार्टफोन में सब कुछ सेम ही है, बस यहाँ पर कलर डिफरेंट का आपको अंतर दिखा होगा दोस्तों। बाकी जितने भी फीचर्स है, चाहे वो डिस्प्ले हो, चाहे डिजाइन हो, चाहे फिंगरप्रिंट सेंसर या बैटरी हो, सब कुछ एक जैसा है। प्रोसेसर बिल्कुल सेम दिया गया है, कुछ भी अंतर नहीं है। कुछ अंतर तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। तो अंत में बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेस करना चाहिए। तो आपने देख लिया सब कुछ एक जैसा है दोनों स्मार्टफोन में, लेकिन अगर यहाँ पर फुल एच डी प्लस डिस्प्ले का सपोर्ट दिया जाता दोनों स्मार्टफोन में और भी बढ़िया हो जाता, और चार्जर कम से कम 45 वोल्ट का दे देना चाहिए था कंपनी को, क्योंकि आजकल नार्जो जैसी कंपनी साढ़े सात हजार रुपये में हमें 45 वोल्ट का चार्जर प्रोवाइड कर रही है। लेकिन यहाँ पर मैं कहूँगा आपके लिए iQOO बना हुआ है, iQOO खरीदना चाहिए आपको, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपके पाँच सात सौ रुपये बच जाएंगे iQOO खरीदने पर। अगर vivo खरीदते हो तो वहां पर आपको एक सात आठ सौ रुपये का दोस्तों चार्जर अडाप्टर अलग से परचेज करना पड़ेगा। कंपनी के चार्जर महंगे मिलते हैं दोस्तों, अगर चाहो तो नॉर्मल सस्ते वाले चार्जर आपको मार्केट में मिल जाएंगे दो तीन सौ रुपये के, लेकिन उनका रिस्पॉन्स उतना अच्छा नहीं रहता, बैटरी आपकी डैमेज कर सकते हैं, इसलिए एक ट्रस्टेड ब्रांड का ही चार्जर खरीदना चाहिए। तो vivo ने यहाँ पर गलती कर दी चार्जर ना देके, चार्जर तो देना चाहिए था दोस्तों। ऐसा नहीं है कि हम तीस चालीस हजार रुपये का स्मार्टफोन खरीद रहे हैं, हजार पंद्रह सौ रुपये का चार्जर लेने में क्या दिक्कत आ रही है, बहुत दिक्कत आती है। हम यहाँ पर बारह हजार रुपये, हम यहाँ पर दस बारह हजार रुपये का स्मार्टफोन खरीद रहे हैं बड़ी मुश्किल से पैसे जमा करके, और कंपनी वाले हमें चार्जर ही नहीं दे रहे हैं। ध्यान देना चाहिए कंपनी को। बाकी तो अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा स्मार्टफोन इन दोनों में से आपको पसंद आया, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी।